Good morning children LKG के क्लास में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। ये देखिए, इस चित्र में क्या नजर आ रहा है? इस चित्र में चारों तरफ हरियाली है। जितने भी पेड़ पौधे हैं सब हरे भरे हैं, फूल रंग बिरंगे हैं। तो बच्चों, ये सब हरियाली रंग बिरंगे फूल किस मौसम में होता है? ये सब वसंत के मौसम में, वसंत ऋतु में होता है। तो आज जो हम कविता पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है बसंत। बसंत ऋतु में चारों तरफ हरियाली छाई होती है, यानी कि जितने भी पेड़ पौधे सूखे हुए रहते हैं, मुरझाए हुए रहते हैं, वो बसंत ऋतु में फिर से खिल जाते हैं और हरे भरे और बहुत ही सुंदर दिखते हैं। बसंत ऋतु में मौसम बहुत ही सुहाना होता है। ये क्या है? ये एक कली है और जब कली खिल जाती है तो क्या बन जाती है? फूल बन जाती है। बिल्कुल इसकी तरह। ये देखिए, ये एक गुलाब का फूल है। तो गुलाब की कली खिलकर फूल बन जाती है। ये कब होता है? बसंत ऋतु में होता है। वैसे ही बसंत ऋतु में ये कोयल बहुत ही मधुर आवाज में गाना गाती है। देख रहे हैं ना, ये कौन सा पक्षी है? कोयल है। बहुत अच्छे। तो बच्चों, आज हम लोग कौन सी कविता पढ़ने जा रहे हैं? बसंत। बसंत कविता आपके हिंदी पाठ्य पुस्तक पूजा गीत माला में दिया हुआ है। कविता संख्या ग्यारह, इसमें ये कविता दी हुई है। इससे आप आसानी से इस कविता को पढ़ सकते हैं। तो बच्चों, सबसे पहले हम इस कविता को पढ़ेंगे, ध्यान से सुनिएगा। बसंत। आई ऋतु बसंत की आई, महक रही कली उमराई, फूल खिले हैं डाली डाली, कूक रही कोयल मतवाली, मंद मंद डोले पुरवाई, आई ऋतु बसंत की आई। तो बच्चों, आप लोगों ने देखा ना, इस कविता में क्या कहा गया है कि जब बसंत ऋतु आती है तो चारों तरफ हरियाली छा जाती है, कली फूल बन जाते हैं और कोयल जो है बहुत ही मधुर आवाज में गाना गाती है और हवाएं मंद मंद यानी के धीरे धीरे डोलती हैं। तो बच्चों, अभी मिस इस कविता को हाव भाव के साथ, एक्शन के साथ बताएंगी, ध्यान से देखिएगा। आई ऋतु बसंत की आई, महक रही कली उमराई, फूल खिले हैं डाली डाली, कूक रही कोयल मतवाली, मंद मंद डोले पुरवाई, आई ऋतु बसंत की आई। तो बच्चों, अच्छी लगी ना ये कविता? अब आप लोग खड़े हो जाइए। बहुत अच्छे। अब हम लोग इस कविता को साथ साथ पढ़ेंगे। आई ऋतु बसंत की आई, महक रही कली उमराई, फूल खिले हैं डाली डाली, कूक रही कोयल मतवाली, मंद मंद डोले पुरवाई, आई ऋतु बसंत की आई। बहुत अच्छे। तो कैसी लगी? अच्छी लगी ना? चलिए, बहुत अच्छे। तो इस कविता को आप इसी तरह हाव भाव के साथ, एक्शन के साथ सीखेंगे। अब हम दूसरी कविता पढ़ेंगे। ये देखिए, ये क्या है? ये एक कुत्ता का चित्र है। कुत्ता तो आप लोगों ने देखा होगा, शायद बहुत किसी के घरों में भी होगा। तो कुत्ता कैसा होता है? बहुत ही प्यारा होता है। और कुत्ता हम लोग क्यों रखते हैं? ताकि घर को चोरों से बचा सके। जिस तरह चौकीदार घर की रक्षा करते हैं, वैसे ही कुत्ता भी हमें चोरों से बचाता है। उसको भले बुरे का बहुत ही ज्ञान होता है। हमें जानवरों से प्यार करना चाहिए। तो बच्चों, अब हम जो कविता पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है कुत्ता। कुत्ता कविता आपके पूजा गीत माला पुस्तक में दिया हुआ है। कविता संख्या है बारह। यहाँ से आप आसानी से इस कविता को सीख सकते हैं। तो बच्चों, अभी मैं इस कविता को पढ़ूंगी, ध्यान से देखिएगा। कुत्ता, मेरा कुत्ता बड़ा सुजान, लंबे लंबे इसके कान, चोरों की इसको पहचान, भले बुरे का इसको ज्ञान, मेरे घर का चौकीदार, हम सब करते इसको प्यार। तो बच्चों, इसमें क्या लिखा है कि हमें कुत्तों से प्यार करना चाहिए। तो आइए अभी इस कविता को मैं हाव भाव के साथ, एक्शन के साथ आपको बताऊंगी, ध्यान से देखिएगा।
मेरा कुत्ता बड़ा सुजान, लंबे लंबे इसके कान, चोरों की इसको पहचान, भले बुरे का इसको ज्ञान, मेरे घर का चौकीदार, हम सब करते इसको प्यार। तो अच्छी लगी ना ये कविता? तो आइए बच्चों, आप लोग भी खड़े हो जाइए। बहुत अच्छे। तो अब हम इस कविता को साथ साथ बोलेंगे। मेरा कुत्ता बड़ा सुजान, लंबे लंबे इसके कान, चोरों की इसको पहचान, भले बुरे का इसको ज्ञान, मेरे घर का चौकीदार, हम सब करते इसको प्यार। तो बच्चों, अच्छी लगी ना? तो इसी प्रकार आप इन दोनों कविताओं को अच्छे से सीखेंगे और कैसे बोलना है, हाव भाव के साथ, इशारों के साथ, एक्शन करके बोलना है। Thank you.